हेलो बच्चों, पेपर अटैम्प्ट करते समय कुछ बच्चों को ये डाउट होता है कि हम फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स के अंदर टाइम कैसे डिवाइड करें। Should we divide it one hour, one hour, one hour, या फिर कुछ बच्चे ऐसा करते हैं कि फिजिक्स को एक घंटा देते हैं, केमिस्ट्री को 45 मिनट या 50 मिनट, कुछ बच्चे 40 मिनट देते हैं और वो जो टाइम बचा वो मैथ में दे देते हैं। तो इस तरीके से टाइम का डिवीज़न करना पहले से ही पेपर को देखे बिना, it is something like a ball कैसा भी आए, मेरे को तो आगे बढ़ के फ्रंट फुट पे खेलना है, चाहे बॉल किधर भी आ रहा हो। तो this is not an optimum strategy. Of course हमें जो बॉल खेलना है वो जिस तरह का बॉल डाला जा रहा है उसके हिसाब से खेलना चाहिए। उसका मतलब क्या है कि अगर हम पहले से ही कुछ भी रिजिड स्ट्रक्चर लेके चलेंगे कि हमें ऐसे ही पेपर अटैम्प्ट करना है तो हमारा ऑप्टिमम परफॉर्मेंस नहीं आएगा। Because तुम इसको ऐसे सोचो कि जैसे 2021 में मैथमेटिक्स का पेपर काफ़ी टफ आया और अगर मैंने एक घंटे बीस मिनट उसमें लगा दिए और मतलब डूएबल क्वेश्चन मान लिया जो होने थे वो हमसे पहले थर्टी मिनट्स में हो गए, उसके बाद क्वेश्चन होना बंद हो जाए और हम फालतू उसमें टाइम लगाते चले जाए at the expense of other subject. मान लिया केमिस्ट्री में हमसे कोई लेंदी क्वेश्चन आ गए या फिजिक्स में कोई लेंदी क्वेश्चन आ गए और वहाँ हमने कट ऑफ टाइम लगा दिया एक घंटे के बाद करेंगे नहीं, जबकि क्वेश्चन मेरे से बन रहे थे। तो ऐसा हो सकता है कि जहाँ क्वेश्चन बन रहे हैं वहाँ तो हमने टाइम ही नहीं दिया और जहाँ क्वेश्चन बन रहे बन ही नहीं रहे हैं वहाँ हमने टाइम ज़बरदस्ती लगा दिया। तो it is not a right strategy. Paper में you will see के शिफ्ट टू शिफ्ट में मार्क्स जो है वो काफ़ी ऊपर नीचे होता है, उनका जो टफनेस लेवल है वो काफ़ी ऊपर नीचे होता है। तो इस तरह की पहले से प्री डिटरमाइंड स्ट्रैटेजी अगर लेके हम जाएंगे तो आ, हमारा ऑप्टिमम परफॉर्मेंस नहीं आएगा। ऐसा हो सकता है कि कुछ परफॉर्मेंस तो आएगी of course, but that may not be optimum. हमें कैसे करना चाहिए? बेसिकली पहले तो हमें पेपर को तीन यूनिट में पच्चीस प्लस पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन के तीन यूनिट में ना अज्यूम करके उसको सेवेंटी फाइव क्वेश्चन की तरह ट्रीट करना चाहिए, सबको मिला के पीसीएम। और फिर मेरे को उसमें से ईजीएस्ट क्वेश्चन छांट के पहले राउंड में कर लेना चाहिए, जहाँ पे मार्क्स पक्की बात है कि हमें मिल जाएंगे, उसको हमें लास्ट के लिए नहीं छोड़ना चाहिए। उसमें विदाउट कैलकुलेशन मिस्टेक पहले राउंड में कर देना चाहिए। पहला राउंड लगाते समय लगाने के बाद भले हमारे पास पंद्रह मिनट बचे, कोई दिक्कत नहीं है, आधा घंटा बचे, एक घंटा बचे, वो पेपर का जो टफनेस लेवल होगा उसके हिसाब से अपने आप टाइम बच जाएगा। अगर पेपर बहुत टफ होगा तो हो सकता है कि एक घंटे में ही पहला राउंड लग जाए और हमसे ज़्यादा क्वेश्चन बने ही ना, तो उस वाले केस में घबराने की जरूरत ही नहीं है। उस वाले केस में कट ऑफ अपने आप बहुत ज़्यादा नीचे चला जाएगा। या फिर अगर पेपर रिलेटिवली ईजी है, जैसे इस साल ट्वेंटी ट्वेंटी वन में आया था कि फिजिक्स और मैथ्स जो है, सॉरी फिजिक्स और केमिस्ट्री जो है वो बिल्कुल बोर्ड लेवल का आ गया, तो पहले राउंड में ही काफ़ी क्वेश्चन हो जाएंगे और हो सकता है कि पहले राउंड के बाद हमें पाँच ही मिनट बचे, तो भी घबराने की जरूरत नहीं, because you have already given your optimum performance in the examination. तो इन नटशेल हमें टाइम डिवाइड नहीं करना चाहिए। पेपर टफ होगा, ईजी होगा, उसके हिसाब से अपने आप ऑप्टिमम परफॉर्मेंस हमारा आ जाएगा। अगर हम पहले राउंड में पहले केमिस्ट्री करें, फिर फिजिक्स करें, फिर मैथमेटिक्स करें, ऐसे करके मतलब सब्जेक्ट का सीक्वेंस हम कुछ भी चूज़ कर सकते हो, ऐसे करके हम ईजीएस्ट क्वेश्चन छांटे छांटे मतलब जो क्वेश्चन हमने पढ़ा और अगर इजी लगा कि ये तुरंत हो जाएगा तीन चार मिनट के अंदर, बहुत ज़्यादा टाइम मिलेगा, वो करते हुए चले गए, बाकी छोड़ते हुए चले गए। भले ही टफ क्वेश्चन हो, हमें समझ में नहीं आया कि ये क्वेश्चन ने क्या बोला, छोड़ दिया, या फिर मेरे को लगे कि यार ये हो जाएगा बट बहुत लेंदी होगा, तो उसको भी पहले राउंड के लिए छोड़ दिया। ऐसे करेंगे तो कभी भी पेपर में मार्क्स हमें सरप्राइज नहीं करेगा, चाहे वो कितना भी टफ या ईजी होगा।
कट ऑफ अपने हिसाब से टफनेस या ईजीनेस के हिसाब से अपने आप ऊपर नीचे एडजस्ट हो जाएगी, मेरी परफॉर्मेंस हमेशा ऑप्टिमम आएगी। I hope this was useful for you. All the very best.